यहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करें।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही सुंदर pen collar neck design share करूँगी। तो देखिए, ये हमारी कुर्ती है जिस पे हम नेक बनाएँगे। इसकी हमने कटिंग कर ली है। यह हमारी कुर्ती का बैक वाला हिस्सा है और यह हमारी कुर्ती का फ्रंट वाला हिस्सा है। तो अब हम इस पे नेक बनाएँगे। तो सबसे पहले हम कॉलर नेक के लिए हल्ले की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हम नेक की चौड़ाई रखेंगे तीन इंच। ये देखिए, और नीचे की तरफ जो नेक की गहराई है वो मैं रखूँगी साढ़े तीन इंच। अब इसके बाद देखिए हम बैक साइड में भी इसी के बराबर में निशान लगा लेंगे। यहाँ पे ये निशान मैंने लगाया है तीन इंच पे और यहाँ पे हम एक निशान लगाएंगे आधा इंच पे। आधा इंच से भी थोड़ा सा आपको कम ही रखना है। और बैक साइड की भी यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे। और इसके बाद अब यहाँ से कटिंग करेंगे। ध्यान रखना है बैक साइड को छोड़ देना है और ये फ्रंट वाली साइड पे ही कटिंग करनी है। देखिए, ये हमने हल्ले की कटिंग कर ली है। अब इसके बाद में मैंने लिया है एक कैनवास पेपर। इसकी जो चौड़ाई है वो रखी है मैंने ढाई इंच और इसकी जो लंबाई है वो मैंने रखी है चौदह इंच। अब इसको हम एक कपड़े के ऊपर चिपकाएंगे प्रेस से। सबसे पहले हम यहाँ पर इसमें गुलाई देंगे नीचे की साइड में। एक बीस सेंटर पे इसे मार्क कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने बीस सेंटर पे एक निशान लगा लिया है। अब इसमें हम नीचे की तरफ इसे गुलाई देंगे। ये देखिए, और यहाँ से कटिंग कर देंगे। इस तरह से आपको नीचे की साइड गुलाई देनी है। और अब इसको हम इस कपड़े के ऊपर चिपका लेंगे प्रेस से। और साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको भी हम इसके ऊपर दोनों साइड से ऐसे मोड़ते हुए प्रेस कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने प्रेस से इसके ऊपर चिपका लिया है और दोनों साइड से कपड़ा मैंने फोल्ड करके और इस पे भी मैंने प्रेस कर ली है। अब इसको हम अपनी कुर्ती के ऊपर अटैच करेंगे।
तो ये हमारी कुर्ती का फ्रंट वाला भाग है। अब यहाँ पे देखिए, ये नीचे की तरफ उल्टी साइड है और ऊपर की तरफ सीधी साइड है। सीधी साइड को हम इसे अटैच करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक लंबा सा कट लगा लेंगे और इसका भी सेंटर मिलाते हुए ऐसे रखेंगे। थोड़ा सा हमको ये ऊपर चढ़ा के रखना है ताकि कॉलर लगाते समय हमारे नेक में बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी। नीचे की साइड से हमको एक इंच छोड़ देना है, तो यहाँ तक ही हम इसमें सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, अब इसके बाद में देखिए जो मैंने ये सिलाई लगाई है, इससे थोड़ा सा हम इधर की साइड लगाएंगे और थोड़ा सा इधर की साइड, यानी कि दोनों साइड में थोड़ी थोड़ी दूरी पे हम इस पे सिलाई लगाएंगे ताकि यहाँ से हमको कट करने के लिए जगह मिल जाएगी। तो इतना सा हम इसमें गैप रखते हुए दोनों साइड में सिलाई लगा लेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल हमने मामूली सा इसमें गैप रखा है। और यहाँ से अब इसकी हम कटिंग कर देंगे बीच सेंटर से। और अब इस नेक को हम ऐसे उल्टी साइड में ऐसे पलट देंगे यहाँ से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने नेक ये उल्टी साइड में पलट दिया है। तो टोटल हमारे नेक की जो लंबाई है वो ग्यारह इंच है, ये आप देख सकते हैं। अब यहाँ से हम डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी पर यहाँ पर निशान लगाएंगे। ये देखिए, ऊपर वाला निशान दो इंच पे है तो कॉलर लगने के बाद में ये भी डेढ़ इंच पे ही हो जाएगा। अब यहाँ पर हम इसमें सिलाई लगाएंगे बिल्कुल किनारे पे। और जो ये मैंने डोरी के लुप्पी लगानी है, तो ये डोरी हमने पहले से ही बना के रख ली है, तो इसमें से हम छोटे-छोटे लुप्पी यहाँ पर लगा लेंगे। ये देखिए, ये डोरी के जो पीसेस हैं ये मैंने ढाई ढाई इंच के कट किए हैं इस तरह से। अब सभी निशानों के नीचे इसे रखते हुए हम इन पे सिलाई लगा लेंगे। और अब इस साइड में भी हम इसकी किनारी पे सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, और अब इसमें हम यहाँ पर एक कच्ची सिलाई लगाएँगे, बाद में हम ये सिलाई निकाल के तुरपाई करेंगे। तो यहाँ पर मैं बड़ा टाँका करके सिलाई लगा रही हूँ। अगर आपको तुरपाई नहीं करनी है तो आप ये सिलाई फिनिशिंग के साथ में लगाएँ। यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा पेपर है उसकी हमने कटिंग कर दी है। अब इसमें हम बैक साइड को अटैच करेंगे, उसके बाद में हम इसकी कॉलर बनाएँगे। तो देखिए ये मैंने अपनी बैक साइड को इसमें अटैच कर लिया है। अब हम कॉलर की नाप लेंगे। तो ये कॉलर थोड़ी सी हमारी बड़ी बनेगी क्योंकि ये पेन कॉलर है, पूरे हमारी जो गर्दन है पूरी गर्दन के लिए हमको कॉलर चाहिए। पूरी गर्दन पैक हो जाएगी इस कॉलर में। ये देखिए तो इसकी जो लंबाई है वो साढ़े आठ इंच है। तो ये टोटल हमारी जो कॉलर है वो सत्रह इंच की बनेगी। तो यहाँ पर मैंने कॉलर बनाने के लिए बुकरम ली है। इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने तीन इंच रखी है। अब इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे बीच सेंटर में से। अब यहाँ से मैं एक मार्क करूँगी यहाँ पर चार इंच पे, ये आप देख सकते हैं चार इंच पे मैंने ये निशान लगाया है। और एक निशान मैं लगाऊँगी यहाँ पर साढ़े आठ इंच पे, यानी कि सत्रह इंच की हमारी कॉलर बनेगी। तो सत्रह का आधा हमने आठ इंच रखा है। अब ऊपर की साइड से मैं एक निशान यहाँ पर एक इंच पे लगाऊँगी और यहाँ से ऐसे गुलाई देते हुए हम इसकी कटिंग करेंगे। ये देखिए, फिर यहाँ से इसे गुलाई देंगे और एक सवा इंच की चौड़ाई से हम कॉलर बनाएँगे। तो पहले हम यहाँ से नीचे वाली साइड से कटिंग करेंगे तो बुकरम को अच्छे से मिला के पकड़े और अब यहाँ से एक सवा इंच की दूरी से हम इसे कॉलर की कटिंग करेंगे। ये देखिए, लगभग मैंने ये एक इंची रखी है, सवा इंच की बहुत चौड़ाई हो जाती है तो इसलिए मैंने एक इंची रखी है। अब इसको भी मैं इस कपड़े के ऊपर चिपका लूँगी प्रेस से। तो देखिए ये मैंने कपड़े के ऊपर प्रेस से चिपका ली है। अब यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करेंगे और इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाएँगे। ये एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए हमको सिलाई लगानी है। और अब इसको हम ऐसे पलटेंगे और यहाँ पर हम इस पर सिलाई लगाएँगे। बिल्कुल बुकरम के बराबर में सिलाई लगानी है।
और अब यहाँ से हम इस कपड़े की भी कटिंग कर देंगे। यहाँ पे छोटे-छोटे कट लगाएंगे। देखिए जिस तरह से मैं कॉलर लगा रही हूँ, अगर आप इस तरीके से कॉलर लगाएंगे, अगर आप बिगनियर हैं तो भी आपकी कॉलर एकदम परफेक्ट बनेगी। अब यहाँ से हम एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए और इस कपड़े की भी कटिंग कर देंगे। अब इस कॉलर का हम बीच सेंटर करेंगे तो यहाँ से दोनों साइड की बुकरम को बराबर मिलाते हुए रखेंगे और यहाँ पर हम एक मार्क कर देंगे। और ये हमारी Collar Kurti में अटैच करने के लिए तैयार है। तो अब हम इसको बैक साइड से अटैच करना शुरू करेंगे। ये बीच सेंटर है और जो ये कपड़े वाली साइड है इसको हम पहले अटैच करेंगे और बुकरम वाली साइड को हम बाद में फोल्ड करके फिर सिलाई लगाएंगे। तो कपड़े वाली साइड को मिलाते हुए हम पहले एक साइड में सिलाई लगाएंगे बीच सेंटर से और फिर हम दूसरी साइड में लगाएंगे। देखिए हमेशा आपको ये बीच सेंटर से कॉलर लगाना स्टार्ट करना चाहिए। जिसे कई बार बिगनियर होते हैं वो एक साइड से कॉलर अटैच करना शुरू कर देते हैं तो एक साइड में कॉलर बढ़ जाती है। तो इसलिए आप बैक बीच सेंटर से कॉलर को अटैच करना शुरू करें तो दोनों साइड में हमारी जो कॉलर है वो सेम रहेगी। तो ये मैंने यहाँ पर दोनों साइड में सिलाई लगा ली है। अब मैं यहाँ पे साइडों को बंद करूँगी। हमेशा मैं ये साइड बाद में ही बंद करती हूँ। इससे क्या है कि हमारी कॉलर में बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है। कई बार ऐसा होता है हम पहले बंद कर लेते हैं साइड को तो एक आध सूत वो कॉलर बाहर की तरफ निकलने लगती है। तो इसलिए मैं साइडों को बाद में ही बंद करती हूँ। तो इस तरह से मैंने अपनी साइड को बंद कर लिया है। आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग से हमारी कॉलर तैयार हो गई है। अब इसी तरीके से मैं दूसरी वाली साइड को भी बंद कर लूँगी। तो ये हमने अपनी दूसरी साइड को भी बंद कर लिया है। अब यहाँ पर हम इस पे सिलाई लगाएंगे। देखिए साइड बाद में बंद करने से हमारी जो कॉलर है बहुत ही परफेक्ट बनती है। तो इसलिए मैं आपको सलाह बाद में ही साइडों को बंद करने की दूंगी। अब यहाँ से हम अच्छे से फिनिशिंग के साथ इस सिलाई को कंप्लीट करेंगे। और देखिए ये हमारी कॉलर है जो रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं दोनों साइड की। ये देखिए।
ये देखिए, अब इसके बाद देखिए हम यहाँ पर ये हमारी कॉलर है, आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी कॉलर तैयार है। अब यहाँ पर हम एक कपड़े की पट्टी अटैच करेंगे। वैसे ये जो नेक है इसमें अगर ये पट्टी आप नहीं लगाएंगे तो भी चलेगा, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी गैप नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे मैं ये पट्टी लगा रही हूँ तो बिल्कुल भी इसमें गैप नज़र नहीं आएगा। तो ये आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर इस पे तुरपाई कर ली है सुई धागे से, यानी कि हैंड स्टिचिंग कर ली है, और जो हमने कच्ची सिलाई लगाई थी वो हमने निकाल दी है और यहाँ पर हमने ये बीच सेंटर में ये कपड़े वाली पट्टी अटैच कर ली है। तो ये हमारा नेक तैयार है। आप देख सकते हैं कितना फिनिशिंग के साथ हमारा नेक बन के कंप्लीट हो गया है। अब इसमें हम यहाँ पर बटन अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स, बटन अटैच करने के बाद में ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा, आप देख सकते हैं। पहनने के बाद में इस तरीके से दिखेगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करके बताएं कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस।